हेलो डियर फ्रेंड्स, स्वागत है सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल Electrical khajana पर। तो डियर फ्रेंड, NPCIL में कुछ रिक्वायरमेंट आए हुए हैं डिप्लोमा स्टूडेंट के लिए। इसमें इलेक्ट्रिकल स्टूडेंट, मैकेनिकल स्टूडेंट बहुत कम सीट आया हुआ है, लेकिन डियर फ्रेंड चलिए इस वीडियो को पूरा आप देख लीजिए, जानिए कि इसमें कितनी वैकेंसी आप सभी के लिए आया हुआ है। ठीक, तो यहाँ पे हम NPCIL का ऑफिशियल वेबसाइट खोल रखे हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख पाते हैं NPCIL requirement 2022। चलिए इस वैकेंसी पूरे डिटेल्स के ऊपर चर्चा करते हैं। इसमें फॉर्म कब अप्लाई होगा, तो इंपॉर्टेंट डेट्स डेट्स यहाँ पे मेंशन है। Start date for applying online, तो ये फॉर्म भरा जाएगा सभी का दस दस दो दो हज़ार बाईस से, मतलब दस फरवरी दो हज़ार बाईस से फॉर्म भरा जाएगा। जो इसका लास्ट अप्लाई ऑनलाइन डेट है वो है दो तीन दो हज़ार बाईस, कहने मतलब है दो मार्च तक फॉर्म भरा जाएगा। ठीक, एप्लीकेशन फ़ीस की हम बात कर लेते हैं, तो एप्लीकेशन फ़ीस इसमें जीरो रुपये है, मतलब एक रुपये नहीं लगेगा आप सभी का एप्लीकेशन फ़ीस। चलिए आगे एज लिमिट की बात कर लेते हैं। डियर फ्रेंड, एज लिमिट जो होने वाली है साइंटिफिक असिस्टेंस, इसमें इस वैकेंसी में आप सभी का डिप्लोमा स्टूडेंट भरेंगे, कहने मतलब है इलेक्ट्रिकल स्टूडेंट और मैकेनिकल स्टूडेंट इसी वैकेंसी को भरेंगे साइंटिफिक असिस्टेंट का। इसमें जो एज लिमिट है 18 से लेकर के 35 साल के बीच में जो रहेंगे वही फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। चलिए दूसरा वैकेंसी है इसमें नर्स ए, इसमें भी एज लिमिट है 18 से 30, फॉर अदर पोस्ट का भी है 21 से अड़तीस, ट्वेंटी एट ईयर्स। इसके बाद age relaxation application as per rules है, इसमें एज रिलैक्सेशन भी लगेगा, तो वो आप सभी का क्लियर हो पाएगा इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन। ठीक, लास्ट में इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करके अपने टेलीग्राम ग्रुप में भेज देंगे, आप वहां से जा करके उस नोटिफिकेशन को देख करके क्लियर हो जाइएगा। ठीक, तो चलिए बात कर लेते हैं पोस्ट की, वो प्रत्येक पोस्ट में कितनी वैकेंसी आई हुई है NPCIL requirement में। ठीक, तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं NPCIL requirement 2022 vacancy details, यहाँ पे पोस्ट नेम मेंशन कर रहा है साफ साफ, इसके बाद नंबर ऑफ पोस्ट। ठीक, तो जो आप सभी का वैकेंसी आया हुआ है डिप्लोमा स्टूडेंट के लिए साइंटिफिक असिस्टेंस में, इसमें आया हुआ है आप सभी का तीन पोस्ट। ठीक, जिसमें आप सभी का इंक्लूड है इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल दोनों स्टूडेंट। ठीक, इसके बाद नर्स ए में जो वैकेंसी आई हुई है इसमें दो पोस्ट आया हुआ है। इसके बाद असिस्टेंट ग्रेड फर्स्ट एचआर के लिए पोस्ट आया हुआ है तेरह, इसमें देखिए मैक्सिमम वैकेंसी एचआर के लिए। Assistant grade first F and A का जो वैकेंसी आई हुई है वो इलेवन वैकेंसी आई हुई है। Assistant grade first C and M M का जो वैकेंसी आया हुआ है चार वैकेंसी आया है। मतलब टोटल पोस्ट की अगर हम बात कर लेते हैं तो टोटल पोस्ट इसमें आई हुई है फोर्टी टू। स्टेनोग्राफर, स्टे, स्टेनो ग्रेड की जो पोस्ट, पोस्ट आई हुई है वो नाइन पोस्ट आई हुई है। ठीक, तो टोटल कुल मिलाकर के फोर्टी टू सीट वैकेंसी आई हुई है इसमें। ठीक, NPCIL में। चलिए नीचे हम देख पा रहे हैं एलिजिबिलिटी, तो डियर फ्रेंड बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी का। तो असिस्टेंस ग्रेड का जो वैकेंसी है इसमें, वो उसमें देखिए any bachelor degree with minimum fifty percent mark in aggregate from a recognise university, आप सभी का कोई बैचलर डिग्री होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट मार्क मिनिमम होना चाहिए उसमें। ठीक, उसके साथ साथ देखिए यहाँ पे क्या लिख रहा है, टाइपिंग Type writing test a speed of thirty word per minute in English typing on PC. तो आपका जो टाइपिंग स्पीड होना चाहिए थर्टी वर्ड पर पर मिनट, मतलब एक मिनट में आप सभी को थर्टी वर्ड लिखना रहेगा, इतना आप सभी का टाइपिंग स्पीड होना चाहिए। इसके साथ साथ उसके बाद इसमें होना चाहिए candidate should have passed a certificate course of duration of not less than six month और M S Windows operating system and desktop application such as M S Office, Word, Excel, Access and PowerPoint, email management and internet surfing. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आप सभी को कम से कम मिनिमम छः मंथ का सर्टिफिकेट, कोई कंप्यूटर से रिलेटेड सर्टिफिकेट होना चाहिए, ये मस्ट है, ठीक। चलिए स्टेनो ग्रेड का जो वैकेंसी है उसके लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी होना चाहिए, यहाँ पे क्लियर लिखा है साफ साफ। तो इसके लिए होना चाहिए eligibility any bachelor degree with minimum fifty percent mark in aggregate from a recognise university. तो इसमें भी आप सभी का बैचलर डिग्री होना मस्ट है और आपका जो मिनिमम नंबर होना चाहिए वो फिफ्टी परसेंट मार्क होना चाहिए, ठीक। उसके बाद देखिए इसके साथ साथ a speed of eighty word per minute in English stenographer and speed of forty word per minute in English typing on PC. तो इसमें भी टाइपिंग स्पीड मांग रहा है, मतलब कि अस्सी वर्ड आप सभी को लिखना है पर मिनट में, ठीक। यहाँ पे देखिए इसके साथ साथ और भी कुछ चीज़ में यहाँ पे चाहिए है, candidate should have passed a certificate course of duration और of not less than six month on M S Windows operating system and desktop application such as M S Office, Word, Excel, Excel and PowerPoint, email management and internet surfing. तो आप सभी को इसमें भी मिनिमम छः मंथ का कोई कंप्यूटर से रिलेटेड कोर्स होना चाहिए, कहने मतलब M S Windows operating system, desktop application, M S Office, इस टाइप का कुछ होना चाहिए, ठीक। चलिए आगे आप देख पा रहे हैं जो साइंटिफिक असिस्टेंस कहने मतलब है जो डिप्लोमा स्टूडेंट के लिए वैकेंसी आई हुई है, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल डिप्लोमा स्टूडेंट के लिए वैकेंसी आई हुई है, उसमें देखिए आप सभी का एलिजिबिलिटी क्या होना चाहिए, यहाँ पे साफ साफ मेंशन कर रहा है diploma in elect diploma in engineering mechanical और इलेक्ट्रिकल। कहने मतलब है डिप्लोमा आप सभी का होना चाहिए इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल से, और इसके या इसके साथ साथ बीएससी मतलब या कह रहा है BSc with the combination of subject physics, chemistry and mathematics, minimum fifty percent mark in diploma in engineering BSc and यहाँ पे देखिए कह रहा है कि जो बीएससी होना चाहिए इसके अलावा या, या इसके अलावा बीएससी होना चाहिए, सब्जेक्ट होना चाहिए आप सभी का बीएससी में फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ, ठीक। इसमें जो मिनिमम नंबर होना चाहिए आप सभी का फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। आगे देखिए इसका साथ साथ क्या लगेगा, one year diploma certificate in industrial safety and candidate should have four year of relevant experience after obtaining request qualification, ठीक। तो ये आप सभी का क्वालिफिकेशन होना चाहिए इस फॉर्म के लिए, साइंटिफिक असिस्टेंस सी के लिए, ठीक। लास्ट में बात कर लेते हैं नर्स ए की। तो नर्स ए का जो वैकेंसी है इसके लिए क्या एलिजिबिलिटी होना चाहिए, देखिए यहाँ पे twelfth standard and diploma in nursing, तो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड होना चाहिए, मतलब ट्वेल्थ पास होना चाहिए, इंटरमीडिएट पास होना चाहिए, उसका साथ साथ डिप्लोमा होना चाहिए नर्सिंग से, ठीक। इसके बाद मिडवाइफरी थ्री ईयर्स कोर्स और बीएससी नर्सिंग और या तो इसके जगह पे nursing a certificate with three years experience in hospital. तो आप सभी को थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए किसी हॉस्पिटल में। इस या तो इसके जगह पे और लिख रहा है nursing assistance class third and above from the armed forces. तो ये आप सभी की एलिजिबिलिटी हो गया प्रत्येक वैकेंसी की, ठीक। इसमें जो वैकेंसी आई हुई है पोस्ट की अलग अलग, उसकी ये एलिजिबिलिटी होगी, ठीक। चलिए अब हम बात कर लेते हैं फिर सिलेक्शन प्रोसेस की। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं आप लोग scientific assistant C safety supervisor, यही वैकेंसी आप सभी के डिप्लोमा स्टूडेंट मतलब कि टेक्निकल स्टूडेंट भरेंगे, जिसमें मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल स्टूडेंट भर सकते हैं। इसमें जो आपका सिलेक्शन प्रोसीड्यूर होने वाला है वो रिटन एग्जामिनेशन होगा आप सभी का पहले, उसके बाद इंटरव्यू होगा, ठीक। तो फर्स्ट में आप सभी को रिटन एग्जामिनेशन निकालना पड़ेगा, उसके बाद इंटरव्यू होगा आप सभी का। यहाँ पे देख पा रहे हैं आप nurse A assistance grade first, assistance grade first, F and A assistance grade C and M M के लिए जो आप सभी का होगा तीन स्टेज होने वाला है। प्री टेस्ट होगा, एडवांस टेस्ट होगा और स्किल टेस्ट होगा, इतना स्टेप होगा, ठीक। और स्टेनो ग्रेड के लिए भी सेम यही है। तो उम्मीद करते हैं डियर फ्रेंड आप जितना हम सारे चीज़ बताए हैं ये आप सब समझ पाए होंगे। नीचे आप देख पा रहे हैं कुछ इंपॉर्टेंट लिंक यहाँ पे है, फॉर्म अप्लाई प्रोसेस, यहाँ पे आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं इस लिंक के माध्यम से, ठीक। तो डियर फ्रेंड इसका फॉर्म अप्लाई करने का हम लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप वहाँ से सीधा क्लिक करिएगा, सीधा फॉर्म अप्लाई करने के लिए वो खुल जाएगा, आप आराम से फॉर्म अप्लाई कर लीजिएगा, ठीक। इसका ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड में ऑलरेडी कर रखा है, इसको अपने ग्रुप में भेज देंगे, आप लोग वहाँ से जा करके डिटेल्स में सारा चीज़ अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक। तो ठीक है डिफरेंट वीडियो को भी एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं आज का नोटिफिकेशन आप सभी को हेल्पफुल रहा होगा और अच्छा आप सभी को लगा होगा। ठीक है डिफरेंट वीडियो को एंड करते हैं। और हाँ, एक बात और कहना चाहेंगे लास्ट में कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, खासकर आप इलेक्ट्रिक स्टूडेंट और सरकारी वेकेशन की तैयारी कर रहे हैं, जेई की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तुरंत हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमसे जुड़े ताकि आगे आने वाले सारी वीडियो का अपडेट नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहे। तो ठीक है डिफरेंट वीडियो को एंड करते हैं। आज की वीडियो पूरा देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।